नमस्कार सभी को। आज बहुत दिनों के बाद में है ना, मैं कुछ डिश बनाने जा रही हूँ। बहुत टाइम हो गया है, बच्चों के एग्ज़ाम चल रहे थे, इस वजह से बहुत ज़्यादा बिज़ी थी मैं। तो आज मैंने लिया है ये शिमला मिर्च, और शिमला मिर्च को है ना मैं बिल्कुल महीन महीन जो है काट रही हूँ, और छोटी छोटी काट हाथ से ही काटती हूँ मैं। तो बच्चे तो कह रहे थे कि मम्मा चॉपिंग बोर्ड ले लो, तो मैंने कहा नहीं, चॉपिंग बोर्ड बिना ही मैं काट देती हूँ। तो यहाँ मैंने पानी चढ़ाया है और गर्म होने के लिए, और यहाँ मैंने लिए हैं लगभग दो कटोरी बेसन, और दो कटोरी बेसन के साथ ही अब मैं गोल बनाते जा रही हूँ इसका। तो गरम गरम पानी में होगा क्या कि जो छोटी छोटी गुठलियाँ हो जाती है ना, तो वो नहीं पड़ेंगी। गर्म पानी ही लेते जाइए और मिक्स करते जाइए। एक कटोरी ले लिया, अब मैंने लगभग दूसरी कटोरी ले लिया। तो इस तरह से मतलब एक दो कटोरी में लगभग तीन, साढ़े तीन, सवा तीन के करीब जो है हमारा पानी लग जाता है। कंसिस्टेंसी आपको देखनी है कि थिक न रहे और पतला ही घोल हमें तैयार करना है, और ये अच्छा सा स्मूथ सा एक बैटर जो है हमें बनाना है। तो ऐसे लगातार हिलाते हुए मिलाते हुए पानी को और हमें एक बैटर तैयार करना है। ये देखिए मैं और एक कटोरी में पानी और लेके और डाल रही हूँ। पानी जो है ना वो गर्म ही है और ठंडा बिल्कुल भी नहीं आपको रखना है, क्योंकि गर्म पानी में जो अच्छा सा बैटर तैयार होगा ना लम्स आएंगे इसमें और बहुत ही अच्छा पतला घोल तैयार हो जाएगा। देखिए एकदम से पानी नहीं डालना, धीरे धीरे आराम से ही पानी थोड़ा थोड़ा करके डालना है। क्रश करके डाल दी है मैंने थोड़ी सी अजवाइन और थोड़ी सी एक पिंच हींग डाल दी है मैंने। तो इससे क्या होगा कि जो हमारा जो बनेगा ना ये बैटर, तो ये उसमें क्या है कि बिल्कुल अच्छा सा मतलब इसके वो रहती है, खाने में टेस्ट आता है। अजवाइन का अपना ही और हींग का अपना ही एक अलग सा टेस्ट आता है। डाल दिया है मैंने लगभग आधी चम्मच के करीब जो है सेंधा नमक और आधी चम्मच के करीब मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है। और ये देखिए मैं लेके आई थी अपनी ये, शायद आप लोग देखते ही हैं मेरी इसमें वीडियोस में मेरी मसाला दानी, और डाल दी मैंने इसमें थोड़ा सा जो है सौंठ पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। ज़्यादा जो है बच्चे स्पाइसी जो है वो नहीं खाते, तो मैं स्पाइसी ज़्यादा नहीं बनाऊंगी। आधा चम्मच के करीब मैंने जीरा पाउडर डाल दिया है। ज़्यादा स्पाइसी से बच्चे जो हैं वो छोड़ देते हैं और खाते बहुत ही कम हैं, तो इसीलिए आप इतना ही मतलब डालिए कि ये बच्चे जो हैं आराम से खा सकें। और थोड़ा सा पानी और मैंने डाल दिया था, क्योंकि मुझे बैटर जो है ना वो थिक लगा रहा था बिल्कुल, क्योंकि अब इसमें मैं कुछ ये जो मैंने काटी हुई है शिमला मिर्च दो ली थी और ये मैंने काटी हुई थी, और छोटे छोटे पीस में और एक टमाटर और ये लगभग एक डेढ़ जो है प्याज और हरी मिर्च जो है वो मैंने एक ली थी, क्योंकि ज़्यादा मिर्च जो है बच्चे पसंद नहीं करते। और ये बैटर जो है आ, मुझे थोड़ा सा अब यूँ लग रहा है कि ठीक है और एक दो जो है इसमें थोड़े से पीसेस जो हैं वो रह जाते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा वो होती है ना सब्ज़ी कई बार तो इसमें एक दो पीसेस छोटे छोटे नहीं होते। तो बच्चे कह रहे थे कि हम शिमला मिर्च जो है ना वो ज़्यादा खाएँगे। वैसे तो देखिए बच्चे जो है ना शिमला मिर्च वगैरह खाते नहीं हैं, लेकिन जब हम इसका जो है एक प्रकार का जो आप कह लीजिए कि एक प्रकार का ये चिल्ला ही बनेगा हमारा तो ये चिल्ला जो है वो बच्चे इसमें सब्ज़ियाँ सारी खा लेते हैं। जो बच्चे सब्ज़ियाँ नहीं खाते तो ये एक बेटर ऑप्शन है आप लोगों के लिए कि आप इसमें जो है सब्ज़ियाँ जितनी भी आप डाल सकते हैं, गाजर डाल सकते हैं और जो आपको पसंद है वो सब सब्ज़ियाँ आप इसमें डाल सकते हैं। थोड़ा सा मुझे नमक कम लग रहा था तो थोड़ा नमक और थोड़ी सी जो है मैंने लाल मिर्च भी इसमें डाल दी, चढ़ा दिया मैंने तवा। और इसमें जो है मैं देसी घी यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मैंने पहले भी आपको एक बार बताया था कि जब देसी घी का अपना ही एक अलग टेस्ट होता है, बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। और ये मैंने एक कड़छी भर के जो है इसमें फ्राई पैन पे डाल दिया है। अब आप ये मत सोचिएगा कि ये थोड़ा टेढ़ा है या गोल नहीं बना, ऐसी कोई बात नहीं है। आप जो है बनाते जाइए, गोल का कोई वो नहीं है कि चिल्ला जो है वो स्वाद बनना चाहिए, टेस्टी बनना चाहिए। थोड़ा सा यदि इसका रूप भी बिगड़ जाए तो कोई मायने नहीं रखती ये चीज़ें। तो ये ऊपर से मैंने ग्रेटेड पनीर कर डाल दिया है और इससे जो है बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है मुँह में। और ये देखिए पलट दिया मैंने और फिर देसी घी फिर मैंने लगा दिया है, क्योंकि इससे टेस्ट जो है ना वो इन्हांस होता है देसी घी से। यदि आप चाहें तो आप कोई भी कुकिंग ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं, बट मुझे तो केवल देसी घी ही पसंद है। मैंने एक बार बनाया था तेल में, लेकिन मुझे बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगा, बस ज़्यादा खाने में अच्छा नहीं लगता है। इसी प्रकार से मैंने एक चिल्ला तैयार कर लिया। अब ये दूसरा चिल्ला जो है मैंने तैयार कर लिया है। और ये देखिए चिल्ला जो है वो आराम से इसको स्मूथली इसको उठाना है। तैयार है हमारा चिल्ला विद लस्सी विद स्नैक्स।